बैठक में कई अहम फैसले लिए गए। मंत्रिमंडल ने गरीबों और जरूरतमंदों को मदद मुहैया कराने के लिए आज कई अहम फैसलों पर मुहर लगा दी है। आपको बताएंगे कि केंद्रीय गृह मंत्रालय ने गांधी परिवार से जुड़े तीन ट्रस्टों में वित्तीय गड़बड़ी को लेकर जांच का आदेश दिया है। गृह मंत्रालय ने इसके लिए एक अंतर मंत्रालयी समिति भी गठित कर दी है। वहीं Rajya Sabha के सभापति M Venkaiah Naidu ने संसद के मानसून सत्र और संसदीय समितियों की बैठकों के संचालन की योजना के लिए आज समीक्षा की। इसके अलावा जानेंगे देश और दुनिया में कोविड 19 की क्या स्थिति है। बने रहिए हमारे साथ। आइए शुरुआत करते हैं अहम खबर के साथ। प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi की अध्यक्षता में आज कैबिनेट की बैठक में कई अहम फैसले लिए गए। मंत्रिमंडल ने गरीबों और जरूरतमंदों को लगातार मदद मुहैया कराने के लिए प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना के तहत खाद्य उत्पादों के वितरण और प्रवासी मजदूरों को प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत बने मकान किराए पर देने से जुड़े प्रस्तावों पर मुहर लगाई। इसके अलावा कृषि इंफ्रास्ट्रक्चर के विकास के साथ-साथ कारोबारियों और कर्मचारियों के हितों से संबंधित निर्णयों को भी मंजूरी दे दी गई है। आत्मनिर्भर पैकेज के तहत कई अन्य फैसलों को भी मंजूरी मिली है। कैबिनेट ने देश की तीन जनरल इंश्योरेंस कंपनियों में स्थिरता और मजबूती के लिए निवेश के प्रस्ताव को पारित किया है। कैबिनेट ने देश की तीन जनरल इंश्योरेंस कंपनियों में स्थिरता और मजबूती के लिए इस निवेश को पारित किया है ताकि लोगों को इससे मदद मिले। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने सार्वजनिक क्षेत्र की तीन साधारण बीमा कंपनियों में बारह हजार साढ़े चार सौ करोड़ रुपए की पूंजी लगाने की मंजूरी दे दी है। प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi की अध्यक्षता में हुई बैठक में ओरिएंटल इंश्योरेंस, नेशनल इंश्योरेंस और यूनाइटेड इंश्योरेंस में पूंजी निवेश से जुड़े प्रस्ताव पर मुहर लगाई गई। इन रकम में 2,500 करोड़ रुपए की पूंजी डालने को सैद्धांतिक मंजूरी पहले फरवरी में ही दे दी गई थी और अब 3,475 करोड़ का पूंजी निवेश भी चालू वित्त वर्ष में ही किया जाएगा। बाकी की रकम अगली किश्त में जारी होगी। सरकार के इस फैसले से तीनों साधारण बीमा कंपनियों की वित्तीय स्थिति और नियामकीय कर्ज भुगतान क्षमता मजबूत होगी।
National Insurance Company, Oriental Insurance Company, United Insurance Company, इनमें सरकार 12,750 करोड़ रुपए का निवेश करेगी। This is a program of recapitalization of these insurance companies so that they become more stable. एक स्थिरता और मजबूती आए, इसके लिए ये तीन कंपनियों को निवेश उसमें यानी उनको जो कैपिटल है उसकी रिकैपिटलाइजेशन की योजना में उनको मदद मिलेगी।
कैबिनेट ने प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना की अवधि पाँच महीने और बढ़ाने को भी मंजूरी दे दी है। इस योजना के तहत लाभार्थी परिवार के प्रत्येक सदस्य को पाँच किलोग्राम गेहूं या चावल और प्रत्येक परिवार के लिए एक किलोग्राम चना मुफ्त दिया जाता है। देश के करीब 80 करोड़ लोग इस योजना का लाभ उठा रहे हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi ने पिछले महीने की 30 तारीख को राष्ट्र के नाम अपने संबोधन में इस योजना की अवधि बढ़ाए जाने की घोषणा की थी। इसके अलावा प्रधानमंत्री शहरी आवास योजना के तहत शहरी प्रवासी गरीबों के लिए किफायती किराए के आवास परिसरों का भी विकास किया जाएगा।
प्रधानमंत्री आवास योजना में जैसे आपको पता है शहरों में कुछ घर बन के तैयार है अन्य योजनाओं में। 107 शहरों में एक लाख आठ हजार छोटे मकान यानी वन बेडरूम किचन इतने फ्लैट्स तैयार है। इन फ्लैट्स को प्रवासी मजदूरों को किराए पर देने का फैसला किया है और अभी एक लाख आठ हजार तैयार है।
सरकार ने कारोबारियों और कर्मचारियों को भी तोहफा दिया है। सरकार ने नियोक्ता और कर्मचारी के पीएफ अंशदान को लेकर अगस्त तक 24 फीसदी ईपीएफ योगदान के विस्तार को भी मंजूरी दी है। इसके तहत पंद्रह हजार रुपए तक वेतन वाले लोगों का पीएफ सरकार भरेगी और इस फैसले से साढ़े तीन लाख से ज्यादा नियोक्ताओं और बहत्तर लाख से ज्यादा कर्मचारियों को राहत मिलेगी। इसके अलावा उज्ज्वला योजना के तहत सितंबर तक फ्री एलपीजी सिलेंडर बांटे जाने की योजना को मंजूरी मिली। इस फैसले से उज्ज्वला योजना के तहत सात करोड़ पचास लाख महिलाओं को लाभ मिलेगा। कृषि में इंफ्रास्ट्रक्चर के विकास के लिए एक लाख करोड़ रुपए के एग्री इंफ्रा फंड को भी मंजूरी दी गई है। केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने 20 लाख करोड़ रुपए के आर्थिक पैकेज के दौरान कृषि उपज के रखरखाव, ट्रांसपोर्टेशन और मार्केटिंग सुविधाओं के इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए इस पैकेज की घोषणा की थी।
कृषि का क्षेत्र अपने आप को इसलिए उपेक्षित महसूस करता है कि निजी क्षेत्र का निवेश गांव तक और खेत तक नहीं पहुंचता। ये जो कानूनी बदलाव हुए, इन बदलाव के परिणाम स्वरूप भी निजी निवेश किसान तक, गांव तक, खेत तक पहुंचेगा और ये पहुंचे इसके लिए ये एक लाख करोड़ रुपए का पैकेज है। यह पैकेज इसका माध्यम बनेगा और मैं धन्यवाद देना चाहता हूं माननीय प्रधानमंत्री जी ने।
ये बैठक प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi के आवास पर संपन्न हुई। बैठक में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह, केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण समेत कई मंत्री शामिल हुए। बैठक में शामिल सभी सदस्य शारीरिक दूरी और फेस मास्क के नियमों का पालन करते दिखे। Bureau report, Rajya Sabha TV. Corona के बाईस हजार सात सौ बावन नए मामले सामने आने के बाद देश में कुल मामलों की संख्या बढ़कर साढ़े सात लाख के करीब पहुंच गई है। लेकिन राहत की बात है कि रिकवरी रेट बढ़कर साढ़े इकसठ फीसदी से ज्यादा हो गया है। चार लाख छप्पन हजार से ज्यादा लोग कोरोना से ठीक हो चुके हैं। हालांकि कोरोना से मरने वालों की संख्या साढ़े बीस हजार से अधिक हो चुकी है। देश में कोविड से मरने वालों की दर दो दशमलव सात आठ फीसदी है।
देश में कोरोना के आंकड़ों पर नजर डालें तो पिछले 24 घंटे में बाईस नए मामले सामने आए हैं, जबकि चार सौ बयासी लोगों की मौत हुई है। देश में कोरोना वायरस के कुल मामलों की संख्या बढ़कर सात लाख बयालीस हजार चार सौ सत्रह हो गई है। वहीं इस महामारी से अब तक बीस हजार छह सौ बयालीस लोगों की जान भी जा चुकी है। कुल संक्रमण के मामलों में से इकसठ फीसदी से ज्यादा ठीक हो चुके हैं। आंकड़ों के अनुसार देश में अभी तक कोविड 19 के चार लाख छप्पन हजार आठ सौ तीस मरीज ठीक हो चुके हैं। पिछले 24 घंटे में 16,800 से ज्यादा लोग ठीक हुए हैं। वहीं दो लाख चौसठ हजार नौ सौ चौवालीस एक्टिव मामले हैं। आईसीएमआर के अनुसार अब तक एक करोड़ चार लाख से ज्यादा लोगों की कोविड 19 की जांच की गई है, जिनमें से पिछले 24 घंटे में दो लाख बासठ हजार छह सौ उन्यासी लोगों की जांच की गई। भारत के कोरोना के मामलों में तीसरे स्थान पर पहुंचने के बावजूद पॉजिटिविटी रेट, मृत्यु दर और ठीक होने की दर को लेकर दुनिया के कई देशों से बेहतर स्थिति में है। प्रति 10 लाख की आबादी पर कोविड 19 के मामले भारत में काफी कम हैं। भारत में प्रति 10 लाख आबादी पर कोविड 19 के 505.37 मामले हैं, जबकि वैश्विक औसत मामले एक हजार चार सौ तिरपन दशमलव दो पाँच हैं। अमेरिका में प्रति 10 लाख आबादी पर 8,560.5 केस, ब्राजील में 7,419.1 और रूस में 4,713.5 मामले हैं। इटली, स्पेन, ब्रिटेन समेत कई देश भी प्रति 10 लाख आबादी पर मामले के आधार पर भारत से आगे हैं। इसमें चिली में सबसे ज्यादा पंद्रह हजार चार सौ उनसठ दशमलव आठ मामले हैं। दुनिया के अन्य देशों की तुलना में भारत में प्रति 10 लाख आबादी में कोविड से मरने वालों की संख्या भी सबसे कम है। भारत में प्रति 10 लाख आबादी पर कोविड से मरने वालों की संख्या 14.27 है, जबकि वैश्विक औसत इससे 4 गुना से भी अधिक 68.29 है। अमेरिका में प्रति 10 लाख आबादी पर कोविड से मरने वालों की संख्या तीन सौ इक्यानवे दशमलव शून्य, ब्राजील में 302.3 और ब्रिटेन में 651.4 है।
Iran, Mexico, Peru, Italy, Spain, Britain में भी प्रति 10 लाख आबादी में कोविड से मरने वालों की संख्या भारत से ज्यादा है। वहीं दुनिया में जहां कोरोना से रिकवरी रेट चौवन दशमलव पाँच पाँच फीसदी और मृत्यु दर चार दशमलव पाँच नौ है, भारत में रिकवरी रेट इकसठ दशमलव पाँच तीन और मृत्यु दर दो दशमलव सात आठ फीसदी है। कोरोना से सबसे ज्यादा पीड़ित अमेरिका में रिकवरी रेट इकतीस दशमलव दो पाँच और मरने वालों की दर चार दशमलव तीन आठ फीसदी है। ब्राजील में रिकवरी रेट के साथ मृत्यु दर भी अधिक दर्ज हुई है। भारत में कोरोना संक्रमितों की संख्या सात लाख तक पहुंचने में भी अमेरिका और ब्राजील से ज्यादा एक सौ उनसठ दिन लगे हैं। Bureau report, Rajya Sabha TV.
Covid संकट के दौर में इस महामारी से लड़ने के लिए जो कदम भारत ने उठाए हैं उसकी तारीफ हो रही है। ये भारत की कोविड 19 के खिलाफ जंग में तैयारियों का ही नतीजा है कि विश्व स्वास्थ्य संगठन भारत की कोशिशों की लगातार सराहना कर रहा है। कोरोना के खिलाफ जंग में संक्रमित मरीजों की समय पर ट्रेसिंग, टेस्टिंग और ट्रीटमेंट की रणनीति का असर भी दिखा है। देश तेजी से कोरोना को हराने की तरफ बढ़ रहा है। केंद्र और राज्य सरकारों ने कोरोना महामारी को मात देने के लिए टेस्टिंग, ट्रेसिंग और ट्रीटमेंट की रणनीति को अपनाया है। भारत ने कोविड 19 के मामलों को देखते हुए लगातार अपनी रणनीति को नई धार दी है, जिससे भारत में भले ही मामले बढ़े हों, लेकिन संक्रमण मुक्त होने का आंकड़ा भी तेजी से बढ़ा है। भारत में प्रति 10 लाख पर ठीक होने वाले मामले 315.8 हैं, जबकि प्रति 10 लाख पर सक्रिय मामलों की संख्या 186.3 के निम्न स्तर पर है। परीक्षण के साथ साथ संक्रमित लोगों के संपर्क में आए लोगों का पता लगाना और घर-घर जाकर सर्वेक्षण किया गया है। राज्यों को विशेष रूप से ये सुनिश्चित करने की सलाह दी गई है कि कम से कम 80% नए पॉजिटिव मामलों में बहत्तर घंटे के अंदर उनके संपर्कों का पता लगाया जाए और केस पॉजिटिव आने के बाद उन्हें क्वारंटीन कर दिया जाए। अब बात विभिन्न राज्य सरकारों के उठाए गए कदमों की करते हैं। ओडिशा सरकार ने कटक शहर में कोरोना संक्रमण को ध्यान में रखते हुए पूरे शहर को बंद करने का आदेश दिया है। कर्नाटक के कलबुर्गी जिला प्रशासन ने कोविड 19 के मद्देनजर सार्वजनिक स्थानों, कन्वेंशन हॉल और घरों पर विवाह समारोह आयोजित करने पर रोक लगा दी है। वहीं असम के पश्चिम कार्बी आंगलोंग जिले में बुधवार से एक हफ्ते के लिए लॉकडाउन लगाया गया है। इसके अलावा असम के जोरहाट नगर निगम इलाके में 9 जुलाई से 15 जुलाई तक पूर्ण लॉकडाउन की घोषणा की है। पंजाब आने वाले सभी यात्रियों के लिए ई पंजीकरण की प्रक्रिया अनिवार्य कर दी गई है। पश्चिम बंगाल की ममता बनर्जी सरकार ने 9 जुलाई को शाम 5 बजे से लॉकडाउन लगाने के आदेश जारी कर दिए हैं।
सरकार के इस फैसले से राज्य के कंटेनमेंट जोन और बफर जोन में सख्त लॉकडाउन रहेगा। गोवा सरकार ने इस महीने राज्य के करीब 250 होटलों को घरेलू पर्यटकों के लिए खोलने की अनुमति दे दी है। हालाँकि इसके लिए पर्यटकों को कोविड 19 नेगेटिव का प्रमाण पत्र देना होगा। महाराष्ट्र सरकार ने 9 जुलाई से पूरे राज्य में दुकान खोलने के समय को दो घंटे के लिए और बढ़ाकर छोटे दुकानदारों को राहत दी है। Bureau report, Rajya Sabha TV. अब बात करते हैं कोरोना से जुड़ी वैश्विक खबरों की, जहाँ अमेरिका ने आधिकारिक तौर पर विश्व स्वास्थ्य संगठन से नाता तोड़ लिया है। वहीं WHO ने माना है कि कोरोना वायरस हवा के जरिए भी फैल सकता है। आपको वैश्विक आंकड़ों के साथ साथ ब्राजील के राष्ट्रपति जायर बोल्सोनारो के बारे में भी बताएँगे, जिनकी कोविड 19 जाँच में उन्हें पॉजिटिव पाया गया है।
अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने मंगलवार को आधिकारिक तौर पर संयुक्त राष्ट्र को विश्व स्वास्थ्य संगठन से अमेरिका के अलग होने की प्रक्रिया का नोटिस जारी कर दिया। यूएन के इस संगठन को सबसे ज्यादा सालाना आर्थिक मदद अमेरिका देता आया है। कोरोना वायरस को लेकर ट्रंप कई बार WHO की भूमिका पर सवाल उठा चुके हैं और चीन की तरफ झुकाव का आरोप तक लगा चुके हैं। अमेरिका के इस फैसले को लेकर संयुक्त राष्ट्र ने कहा कि 6 जुलाई 2020 को अमेरिका ने महासचिव को विश्व स्वास्थ्य संगठन से हटने की आधिकारिक जानकारी दी, जो 6 जुलाई 2021 से प्रभावी होगी। वहीं कोरोना वायरस हवा के जरिए फैल सकता है, इस बात को विश्व स्वास्थ्य संगठन ने स्वीकार कर लिया है।
This mutation, this D614G, was actually first noticed so it isn't something that's necessarily new.
WHO की तकनीकी टीम की तरफ से कहा गया है कि एयरबोर्न ट्रांसमिशन और एरोसोल ट्रांसमिशन की संभावना से इंकार नहीं किया जा सकता।
We acknowledge that uh, there is uh, emerging evidence in this field, as in all other fields, regarding the COVID 19 uh, virus and, and pandemic. Um, and therefore, uh, we believe that we have to be open uh, to this evidence and understand its implications regarding the modes of transmission and also regarding the precautions uh, that uh, uh, need to be taken.
प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi ने ब्राजील के राष्ट्रपति जार बोल्सोनारो के कोरोना वायरस संक्रमण से जल्द स्वस्थ होने की कामना की है। प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi ने बुधवार को ट्वीट कर कहा कि मेरे मित्र राष्ट्रपति जार बोल्सोनारो, मैं आपके जल्द स्वस्थ होने की कामना करता हूँ और भगवान से प्रार्थना भी करता हूँ। बात अगर वैश्विक आंकड़ों की करें तो कोरोना वायरस से संक्रमण का कुल आंकड़ा एक करोड़ अठारह लाख के पार पहुँच चुका है, जबकि पांच लाख चौवालीस हजार से ज्यादा लोग जान गंवा चुके हैं। कोरोना वायरस का सबसे ज्यादा प्रकोप अमेरिका पर पड़ा है, जहाँ अभी तक उनतीस लाख छियानवे हजार से ज्यादा संक्रमण के मामले सामने आए हैं। वहीं इस महामारी से एक लाख इकतीस हजार लोगों की मौत हुई है। अमेरिका के बाद दूसरे नंबर पर पीड़ित देशों में ब्राजील है, जहां सोलह लाख अड़सठ हजार से ज्यादा लोग संक्रमित हुए हैं, जबकि छियासठ हजार से ज्यादा लोगों की मौत हो गई है। वैश्विक आंकड़ों के लिहाज से तीसरे नंबर पर भारत है, जबकि रूस में कोरोना संक्रमण के मामलों का आंकड़ा सात लाख के करीब है, जबकि मरने वालों का आंकड़ा दस हजार को पार कर चुका है। Bureau report, Rajya Sabha TV.
केंद्रीय गृह मंत्रालय ने गांधी परिवार से जुड़े तीन ट्रस्टों में वित्तीय गड़बड़ी को लेकर जांच का आदेश दिया है। गृह मंत्रालय ने इसके लिए एक अंतर मंत्रालयी समिति भी गठित कर दी है, जो Rajiv Gandhi foundation, Rajiv Gandhi charitable trust और इंदिरा गांधी मेमोरियल ट्रस्ट द्वारा इनकम टैक्स और विदेशी दान के नियमों के उल्लंघन की जांच करेगा।
केंद्र सरकार गांधी परिवार से जुड़े तीन ट्रस्टों में वित्तीय गड़बड़ियों की जांच करेगी। इसके तहत Rajiv Gandhi foundation, Rajiv Gandhi charitable trust और इंदिरा गांधी मेमोरियल ट्रस्ट में वित्तीय गड़बड़ियों का पता लगाया जाएगा। इन ट्रस्टों पर prevention of money laundering act और इनकम टैक्स के नियमों को तोड़ने का आरोप है। जांच के दौरान गृह मंत्रालय द्वारा गठित समिति कोऑर्डिनेशन का काम करेगी, जबकि प्रवर्तन निदेशालय के स्पेशल डायरेक्टर जांच टीम का नेतृत्व करेंगे। गांधी परिवार से जुड़े इन तीनों ट्रस्टों के खिलाफ prevention of money laundering act, income tax act और एफआरसीए यानी फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट के नियमों के उल्लंघन की जांच होगी। राजीव गांधी फाउंडेशन पर आरोप है कि उसे चीनी दूतावास से डोनेशन मिला था। इसके साथ ये भी आरोप है कि मनमोहन सिंह सरकार ने प्रधानमंत्री नेशनल रिलीफ फंड से राजीव गांधी फाउंडेशन को पैसे दिए थे, जबकि पीएनएनआरएफ जरूरतमंद लोगों की मदद के लिए बनाया गया था।
मुझे आश्चर्य होता है कि राजीव गांधी फाउंडेशन को 2005 और 6 में इस फाउंडेशन को पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना और चाइनीज एम्बेसी ने 3100, 3100 यूएस डॉलर्स ये कांग्रेस राजीव गांधी फाउंडेशन को दिया इन लोगों ने। यह है कांग्रेस का, कांग्रेस पार्टी का और चाइना का गुपचुप रिश्ता। देश जानना चाहता है राजीव गांधी फाउंडेशन को 300,000 यूएस डॉलर्स बात के लिए दिए गए थे और वो देश के लिए जो उन्होंने स्टडीज की वो क्या स्टडीज थी उसको देश जानना चाहता है।
कांग्रेस ने बीजेपी के आरोपों को खारिज करते हुए इसे बेबुनियाद बताया है।
कांग्रेस के नेताओं के वहां घर पे ईडी सीडी भेजते रहो। राजीव गांधी जी पूरी दुनिया में देश का गौरव जिन्होंने बढ़ाया, एक सेवा का काम वो ट्रस्ट कर रहा है।
वहाँ पे जांच करवा के सिर्फ अटेंशन डाइवर्ट टैक्टिक के अलावा कुछ नहीं है।
राजीव गांधी फाउंडेशन की नींव 21 जून उन्नीस सौ इक्यानवे को रखी गई थी। कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी राजीव गांधी फाउंडेशन की चेयरपर्सन हैं और राहुल गांधी, प्रियंका गांधी, पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह और पी चिदम्बरम इसके ट्रस्टीज हैं। वहीं राजीव गांधी चैरिटेबल ट्रस्ट की स्थापना 2002 में नॉट फॉर प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन के रूप में हुई थी, जबकि इंदिरा गांधी मेमोरियल ट्रस्ट की स्थापना फरवरी साल उन्नीस सौ पिचासी में हुई थी। इन दोनों ट्रस्टों की चेयरपर्सन भी कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी ही हैं। Bureau report, Rajya Sabha TV.
वक्त हो चला एक ब्रेक का। ब्रेक के बाद फौरन लौटेंगे, आप बने रहिए हमारे साथ। Rajya Sabha के सभापति M Venkaiah Naidu ने संसद के मॉनसून सत्र और संसदीय समितियों की बैठकों के संचालन की योजना की बुधवार को समीक्षा की। उच्च सदन में उपसभापति और रिक्त पदों के चुनाव पर भी चर्चा हुई है।
Rajya Sabha के सभापति एम वेंकैया ने Rajya Sabha के उपसभापति के चुनाव की प्रक्रिया और तीन रिक्त सीटों पर चर्चा की। उपसभापति हरिवंश का कार्यकाल इस साल अप्रैल में समाप्त हो गया था। इसके बाद वो सदन के सदस्य के तौर पर दोबारा निर्विरोध चुने गए हैं। बैठक में अगले कुछ दिनों में Rajya Sabha की कुछ संबंधित संसदीय स्थायी समितियों की बैठकों से पहले कोरम से संबंधित मुद्दों और बैठकों में भाग लेने वाले सदस्यों के भत्ते पर भी चर्चा की गई, जिसमें वरिष्ठ अधिकारियों ने बताया कि कोरम केवल निर्णय लेने और समिति की रिपोर्टों को अपनाने के लिए आवश्यक है, न कि चिन्हित मुद्दों पर सामान्य चर्चा करने के लिए और संबंधित मंत्रालयों विभागों से साक्ष्य लेने के लिए। अधिकारियों ने यह भी बताया कि समितियां वर्षों से बिना कोरम के बैठक कर रही हैं। ये स्पष्ट किया गया था कि कोरम के बिना समिति की बैठकें टीए और डीए के लिए भाग लेने वाले सदस्यों को शामिल करती हैं। ये भी उल्लेख किया गया कि Rajya Sabha की आठ विभाग संबंधी स्थायी समितियों ने पिछले तीन वर्षों में दो सौ इक्यासी बैठकें की, जिनमें से सोलह फीसदी बिना किसी कोरम के थी। सभी इंतजामों को अंतिम रूप देने के लिए सभापति M Venkaiah Naidu और लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला के बीच चर्चा के बाद निर्णय लिया जाएगा। इससे पहले हुई बैठक में यह निर्णय लिया गया था कि सदस्यों के बीच दूरी सुनिश्चित करने के लिए Rajya Sabha सदस्यों को चैम्बर और सदन की दीर्घाओं में बैठाया जाएगा, जबकि संसद भवन के परिसर के भीतर दूसरों की आभासी भागीदारी सुनिश्चित की जाएगी। Bureau report, Rajya Sabha TV.
अर्थव्यवस्था को गति देने और आत्मनिर्भर भारत बनाने के लिए केंद्र सरकार लगातार कई विकल्पों के जरिए प्रयास कर रही है। इसी कड़ी में सरकार अब केंद्रीय सार्वजनिक कंपनियों को खर्च करने के लिए प्रोत्साहित कर रही है। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से 23 केंद्रीय सार्वजनिक उपक्रमों के साथ पूंजी व्यय पर कल एक अहम बैठक की। उन्होंने कहा कि इनके बेहतर प्रदर्शन से अर्थव्यवस्था को कोविड 19 के प्रभाव से उबरने में बड़ी मदद मिल सकती है।
कोरोना काल में अर्थव्यवस्था की रफ्तार तेज करना जरूरी है और इस लक्ष्य को हासिल करने के लिए केंद्रीय सार्वजनिक कंपनियों को बढ़ावा दिया जा रहा है।
केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने इसी सिलसिले में परमाणु ऊर्जा, पेट्रोलियम, कोयला और खान मंत्रालयों के सचिवों और इनसे संबंधित 23 केंद्रीय सार्वजनिक उपक्रमों के साथ बैठक की। इस दौरान आर्थिक विकास को गति देने के उपायों पर चर्चा की गई। सीपीएसई उपक्रमों के प्रदर्शन की समीक्षा करते हुए वित्त मंत्री ने कहा कि भारतीय अर्थव्यवस्था को गति देने में सीपीएसई की काफी अहम भूमिका रही है। उन्होंने सीपीएसई को लक्ष्यों को हासिल करने के लिए 2020-21 के दौरान उपलब्ध कराई गई पूंजी का उचित और तय समय में इस्तेमाल सुनिश्चित करने के लिए प्रोत्साहित किया। 2020-21 वित्त वर्ष में देश की 23 केंद्रीय सार्वजनिक कंपनियों के पूंजीगत खर्च का लक्ष्य एक लाख पैंसठ हजार पाँच सौ दस करोड़ रुपए रखा गया है। चालू वित्त वर्ष की पहली तिमाही में इसकी 12 फीसदी धनराशि खर्च हुई है, जो 20,202 करोड़ रुपए है। वहीं वित्त वर्ष 2019-20 में इसी तिमाही में ये आंकड़ा 16 फीसदी था। वित्त मंत्री ने कहा कि चालू वर्ष की पहली छमाही में कुल लक्ष्य का 50 फीसदी व्यय सुनिश्चित किया जाना चाहिए। केंद्रीय सार्वजनिक कंपनियों के प्रदर्शनों की बारीकी से निगरानी किए जाने के लिए वित्त मंत्री ने पुख्ता योजना बनाए जाने की जरूरत भी बताई। वित्त मंत्री ने कहा कि ऐसे असाधारण हालात में असाधारण और सामूहिक प्रयासों की जरूरत होती है, जिससे न सिर्फ हमारा प्रदर्शन बेहतर होगा बल्कि भारतीय अर्थव्यवस्था को बेहतर परिणाम हासिल करने में भी सहायता मिलेगी। सार्वजनिक कंपनियों की तरफ से अपने पूंजीगत खर्च के लक्ष्य को पूरा करने से आर्थिक विकास का पहिया तेज घुमाने और देश को आत्मनिर्भर बनाने में काफी मदद मिलेगी। Bureau report, Rajya Sabha TV.
Bharat को स्वास्थ्य क्षेत्र में खर्च को ज्यादा प्राथमिकता दिए जाने की जरूरत है। साथ ही ये खर्च योजनाबद्ध तरीके से किया जाना चाहिए। पंद्रहवें वित्त आयोग और विश्व बैंक की बैठक में ये विचार व्यक्त किए गए। इस मौके पर पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष श्री एन के सिंह ने कहा कि पंद्रहवां वित्त आयोग पहली बार स्वास्थ्य वित्त पोषण पर एक पूरा अध्याय समर्पित करेगा। विश्व बैंक के प्रतिनिधियों का विचार था कि भारत के हर राज्य का स्वरूप और स्वभाव अलग है, इसलिए राज्यों के लिए स्वास्थ्य योजनाएं उनकी जरूरतों के हिसाब से होनी चाहिए। उन्होंने कहा कि स्वास्थ्य देखभाल केवल एक सामाजिक खर्च नहीं है, बल्कि ये देश की आर्थिक वृद्धि और विकास के लिए भी महत्वपूर्ण है। विश्व बैंक ने वित्त आयोग को दी गई अपनी प्रस्तुति में कहा कि नई टेक्नोलॉजी, संस्थागत मजबूती और बेहतर तालमेल से राज्यों की स्थिति मजबूत कर स्वास्थ्य सेवाओं में सुधार किया जा सकता है। राज्यों के भीतर संसाधनों के बंटवारे पर ज्यादा ध्यान देने की जरूरत है और बेहतर स्वास्थ्य सेवाओं के लिए सरकारी और निजी क्षेत्र के बीच तालमेल और बेहतर किया जाना चाहिए।
देश के सीमावर्ती इलाकों में सामरिक दृष्टि से महत्वपूर्ण बुनियादी ढांचागत परियोजनाओं में तेजी लाई जाएगी। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने सीमा सड़क संगठन की बुनियादी ढांचे संबंधी परियोजनाओं की समीक्षा के दौरान ये बात कही। उन्होंने कहा कि संगठन इस लक्ष्य को हासिल करने के लिए पूरे जोश के साथ काम कर रहा है।
देश में लद्दाख समेत तमाम सीमावर्ती क्षेत्रों में रणनीतिक सड़कों, पुलों और सुरंगों के निर्माण में तेजी लाई जाएगी। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने इस बारे में अधिकारियों को निर्देश दिया है। सीमा क्षेत्रों में निर्माणाधीन कई बुनियादी ढांचागत परियोजनाओं की प्रगति की समीक्षा के लिए उन्होंने एक उच्च स्तरीय बैठक की। इस दौरान फॉरवर्ड कनेक्टिविटी की समीक्षा की गई और वर्तमान में जारी परियोजनाओं को बढ़ावा देने की निरंतर आवश्यकता पर जोर दिया गया। बीआरओ को उसकी उपलब्धियों के लिए बधाई देते हुए रक्षा मंत्री ने संगठन को और अधिक प्रशंसा हासिल करने के लिए अपने कामों को जारी रखने के लिए प्रेरित भी किया। उन्होंने कहा कि सीमा सड़क संगठन को आधुनिकतम उपकरण और मशीनें उपलब्ध कराई गई हैं और संगठन ने सीमेंट की सड़कें बनाने, सतह पर प्लास्टिक का इस्तेमाल और ढलान पर मिट्टी के कटाव को रोकने जैसे कामों में सड़क निर्माण की आधुनिक तकनीकों को परीक्षण के बाद अपनाया है। स्वदेशी तकनीक से मॉड्यूलर पुल बनाने की टेक्नोलॉजी का भी सीमा सड़क संगठन ने सफलतापूर्वक परीक्षण किया है। इससे सीमावर्ती अग्रिम इलाकों में पुलों के निर्माण की क्षमता में क्रांतिकारी बदलाव आएगा। सीमा सड़क संगठन यानी बीआरओ ने विभिन्न परियोजनाओं की प्रगति को बिना प्रभावित किए कोविड 19 के चलते लगाए गए प्रतिबंधों के दौरान भी लगातार काम किया है। बीआरओ ने वित्त वर्ष 2018-19 के मुकाबले वित्त वर्ष 2019-20 के दौरान 30% ज्यादा परियोजनाओं को पूरा किया है। Bureau report, Rajya Sabha TV.
Bharat ने विदेशी छात्रों के वीजा से संबंधित मुद्दे पर मंगलवार को अमेरिका से बात की। विदेश सचिव हर्षवर्धन श्रृंगला ने अमेरिका के राजनीतिक मामलों के उप विदेश मंत्री डेविड हेल के साथ ऑनलाइन बैठक के दौरान ये मुद्दा उठाया। सूत्रों के मुताबिक अमेरिकी पक्ष ने इस पर गौर करते हुए कहा कि वो भारतीय छात्रों के सर्वोत्तम हितों को ध्यान में रखेगा और एफ वन वीजा के बारे में नए नियम के प्रभाव को कम करने की कोशिश करेगा। दरअसल ट्रंप प्रशासन ने उन एफ वन एम वन वीजा धारकों के लिए अमेरिका में रहने की अनुमति देने से इनकार किया है जिनकी कक्षाएं ऑनलाइन संचालित हो रही हैं। जलवायु परिवर्तन के दुष्प्रभावों के खिलाफ एकजुट कार्रवाई को लेकर मंगलवार को दुनिया भर के पर्यावरण मंत्रियों की चौथी वर्चुअल वार्ता हुई।
इसे संबोधित करते हुए केंद्रीय पर्यावरण मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने कहा कि विकासशील देशों में जलवायु एक्शन को और मजबूत करने के लिए 2020 तक एक ट्रिलियन डॉलर का वादा पूरा नहीं हुआ है। उन्होंने कहा कि विकसित देशों को यूएनएफसीसीसी और पेरिस समझौते के तहत वित्तीय और तकनीकी प्रतिबद्धताओं पर अमल करना चाहिए। केंद्रीय पर्यावरण मंत्री ने उम्मीद जताई कि इस साल के शेष पांच महीनों में विकसित देश ये राशि जुटा लेंगे और विकासशील देशों तक पहुंचा देंगे। कई देशों के पर्यावरण मंत्रियों के बीच हुई वर्चुअल बैठक का ये चौथा संस्करण था, जिसमें सभी पक्षों ने पेरिस समझौते के अनुरूप आर्थिक सुधार योजनाओं और जलवायु परिवर्तन के खिलाफ समुचित कार्रवाई सुनिश्चित करने पर विचार विमर्श किया। संयुक्त राष्ट्र framework convention on climate change के तहत पेरिस समझौते को पूरी तरह से लागू करने पर चर्चा और जलवायु परिवर्तन के खिलाफ वैश्विक राजनीतिक प्रतिबद्धता के प्रदर्शन करने के लिए यूरोपीय संघ, चीन और कनाडा ने इस बैठक की सह अध्यक्षता की। इस वर्चुअल बैठक में लगभग 30 देशों के मंत्रियों और प्रतिनिधियों ने भाग लिया। कोरोना महामारी को देखते हुए ये बैठक पहली बार वर्चुअल तरीके से आयोजित की गई। बैठक का उद्देश्य जलवायु परिवर्तन से निपटने की दिशा में सामूहिक कार्रवाई की प्रगति सुनिश्चित करना था। Bureau report, Rajya Sabha TV.
और इसी के साथ इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। आप जुड़े रहिए Rajya Sabha TV के साथ और अनलॉक के दौरान भी पूरी सावधानी बरतें। बाहर जब भी निकलें तो मास्क आप जरूर पहनें। अपना ख्याल रखिए। नमस्कार।